तो यह तीन तरीके हमने पढ़े थे हैं फिर हमने चैप्टर नमबर फाइब में यह देखा था हम किस तरीके से gradient accent apply कर सकते हैं using kira's backend तो वही काम हम यहां पर भी करेंगे gradient accent apply करेंगे हम on the input to the cons net in order to maximize the activation of a specific filter तो हमने चैप्टर नमबर फाइब में जब किसी specific filter को visualize करना था तो वहां पर हम gradient accent apply कर रहे थे किसी specific filter के activation को maximize करने के जिए यहां पर हमने किसी एक filter के activation को maximize नहीं करना बलके तमाम filters के activation को maximize करना है ठीक है जी तो deep dream यही idea लेता है लेकिन with slight difference वो difference क्या है you try to maximize the activation of entire layers तमाम layers के activation को maximize करना है rather than that of a specific filter किसी एक filter के बजाए तमाम filters के activation को maximize करना है तो विजुलाइजेशन को mix कर रहे हैं आप लार्ज नंबर ओफीचर एट वंस बहुत सारे फीचर जो के हर फिल्टर से निकल कर आ रहे हैं उनको मिला दिया गिया है तो आप सोच सकते हैं इमेज कैसे बनेगी है चीक है जो वह बिलकुल जह है deep dream इस वह से कह रहे हैं इसको के image ही इस तरीके की बन दी है चीक है इसके लावा आप जहें यूटोंट स्टार्ट फॉम ब्लैंक इमेज बल्किया आपके पास एक इंपुट इमेज है विद्स स्लाइट नॉइज उसके इमेज से स्टार्ट करेंगे और उसके बाद जह है इमेज को प्रॉसेस करेंगे सबसे पहले आप जो रिसोड़्ोट नेमेज लेंगे फिर उसको जूम करेंगे कि साइज को बढ़ाएंगे जूब करेंगे फिर फिर जूब करेंगे फिर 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 एजूब करेंगे फिर उसके लब करेंगे and you keep on scaling up until के original size की image आच आच तो यूपल स्टार्ट फॉर्मजट प्रेट्रेंड ऑन इमेज नेट में तो आपको एक कॉन्वूुशनल नेटवर्क चाहिए जहां से आप इस्टार्ट करों फिर्व द्राइब बहुत सारे कॉन्वुशनल नेटफर्क अवैलेबल हैं किसी Convolutional Neural Network को स्टार्ट करोगे उसके उपर उसके फिल्टर को लोगे उसके फिल्टर को लेने के बाद आप बोलोगे कि इन फिल्टर का एक्टिवेशन मैक्सिमम कब होता है किस इंपूट के वह इंपूट मालूम करो यूदिंग ग्रेडिट एस इंट यह काम हमने करना है तो हमें इसके लिए इसके लिए Convolutional Neural Network चाहिए तो हम स्टार्ट करेंगे वीजी 16 से वीजी 19 से इक्सेप्शन से रैसनेट से इंसेप्शन से मुक्तलिफ तरिके Convolutional Neural Networks मौचूद है किसी को भी इस ता लेकर आप स्टार्ट कर सकते हैं चीक है तो डिफेंट Convolutional Neural Network अर्किटेक्ट्चर है उनमें से आपको इसे भी इस्निमाल कर सकते हो यह तो पहला स्टेप जो है हमारे पास मेरे खाल है मैं अजय आचा चले इसी पर हम देख लेते हैं वन ना जो है हम नोट बुक पर देख सकते हैं तो सबसे पहले आपने लोट किया इमेजनेट के वेट्स हैं इंसेप्शन इमेजनेट के टरेइन हुआ हुआ है तो कौन से वेट्स है उसको अठा लिया हमने एक और अगले स्टेप पे हमने क्या किया अब हमें जो है लॉस मालूम करना है त्थीक है जिस लौस को हमने जो है just gradient as it say maximize करना है maximize करना है यहां पर gradient as it इसेड़ ठीक है किस चीज़ को maximize करना है हमने कैट चीज maximize करनी है हमने जितने भी layers है हर layers के filters के output को या activation को maximize करना है हमारा लॉस यहां पर क्या है हर फिल्टर का आउटबों यह फिल्टर का अच्टीवेशन जिसको कहा जाता है उसको मैकसिमाइज करना है अब यहां पर एक फिल्टर तो है नहीं कई फिल्टर है तो हमें सब कि कसके यहां पर हम ने वेट इंड रहा हो सब्सक्रेंगे और उसका ल्चू नौन इन क्थी है अब हम हम लिये को लेने के वजाए कुछ सैंपल लिएर यहां पे higher layers higher layers के उपर काम किया जाएगा lower layers जो है जो भी layer आप select करेंगे उससे जो है pattern थोड़ा सा different आएगा lower layer जो है geometric patterns देगा higher layer जो है वो इस तरह के pattern देगा कमसकम आप classes को recognize करने के काबिल होगे तो हमने higher layers को लिया अब हमने चार layers को लिया जो के आपके convolutional neural network में मौझूद है mix 2 mix 3, mix 4, mix 5 ये चार layers है जो के आपके convolutional neural network जो inception है, inception के layers के नाम है ये ठीक है अब चार लेयर को हमने combine करना है इनके loss को चार लेयर है इनके loss को हमने combine करना है इनको add करिए हम simple add भी कर सकते थे लेकिन यहां पर हम weighted sum ले रहे हैं तो हर किसी को अलग-अलग weights देतिया है किसी को 0.2 किसी को 3.0 किसी को 2.0 किसी को 1.5 वो अलग-अलग हमने weights दे दिया है ठीक है अब यहां पर हमने loss calculate किया सबसे पहले हमने एक dictionary बना दी जिसमें जहें layers के नाम और layers को डाल दिया अब हमने इस पर लूप चलाया हर layer के उपर हमने लूप चलाया यहार लेयर के उपर लूप चलाया layer के हमने weights निकाले हर लेयर का output निकाला और उस layer के output को हमने क्या करा multiply करा उसके weight से और add कर दिया तो loss की एक single value निकल के आ गई एक single value loss की आ गई जो के हमें चाहिए ठीक है जी अच्छा हमने यहां पर कीरास की back end को इस्टमाल किया है तो यह जो calculation है न यह calculation अभी यह execution नहीं हो रही है इसकी यह सारी चीज़ें जो है graph की form में बन रही है तो हमने क्या कर रहा है मैं repeat करते रहा हूं loss का एक variable बनाया है हमने और लॉस कैल्कुलेट किया हर लेयर के output को multiply करना है हमने उसके रहे वेट से और लॉस में एड्ड करदेना है तो यह loop चल ला है पहली लियर का लॉस आएगा वह इस लॉस वैरिबल के बाद सारे लूप लगने के बाद हमने चार लिए ना यह चार लियर्ज ली है पीछे mix 2, mix 3, mix 4, mix 5 इन चारों के output को हमने add कर दिया तो यह loss आएगा अच्छे यह actual execution इसकी अभी हो नहीं रही है बलके यह पूरा एक graph बन रहा है जैसे कि मैंने बता है कीराज के back end को इस्तमाल करते वे यह फायदा होता है जब आप gradient ascent apply करोगे तो यह सारी चीज़ें चलेंगी अभी सारी चीज़ें बन रही है ठीक है plan हो रही है design हो रही है execution कब होती है जब आप gradient ascent चलाना चुरू करोगे अच्छा है यहाँ पर हमने scaling factor से divide भी किया है scale भी किया है यह research paper है obviously research से सामने आई हैं चीज़ें तो हमने इसको scale भी किया है फिर हमने बुला loss हमारे पास आ गया ठीक है loss क्या है यहाँ पर loss हर layer का output है उनको add कर लिया है लेकिन add हमने weighted form में किया है weighted add किया है यानि किसको multiply किया है किसी factor से हर किसी को बराबर weight नहीं दिया किसी को कम weight दिया है किसी को ज्यादा दिया है अब हमने जह है derivative निकालना होगा gradient descend या gradient ascend जो है दोनों में हमें derivative निकालना होते है derivative की मदद से हम जह है function को maximize करते है या minimize करते हैं और तो डेरिवेटिव निकालने के लिए दो चीज़े हमें पता होनी चाहिए एक किसका डेरिवेटिव निकलना है दूसरा किसके हिसाप से निखालना है तो डेरवेटिफ किसका निकर ला है? लॉस का निकर ला है? किसके हिसाब से निकलेगा? इनपॉट के असाफ से. हमें चेंज च्या करना है? इनपुट को चेंज करना है with respect to लॉस. लॉस को देखते हुए हमने अपने वेड को एजस करना होता था अगर आपको याद हो gradient decent तो हम loss को देखते वेट को adjust करते थे यहां पर हम loss को देखते वे किसको adjust करेंगे input को हमें वो input मालूम करना है जिस पर हमारा filter जो है maximum value दे रहा हो तो हमें जो है gradient निकालना है loss का with respect to input dream क्या है input model.input अच्छा यह calculations अभी बन रही है यह हो नहीं रही है ठीक है फिर हमने क्या किया उसको normalize किया है हमने L2 norm लिया है नॉमलाइस कर दिया gradient को और हमने यह कोशिश की कि यह 0 ना हो तो इस वज़ा से हमने 10 raise to power minus 7 जो है अगर 0 हो रहा है तो 10 raise to power minus 7 को पिक कर देंगे अब output जो है उसमें दो चीज़े निकल कर आएंगी हमारे पास हमने एक function मना लिया जो के input क्या लेगा dream को dream क्या है model का input और output में दो चीज़े हमें return करेगा वो दो चीज़े होंगी loss और gradient gradient ठीक है एक function मना दिया evaluate loss and gradient के नाम से ये इस function को call करेगा fetch loss and gradient को input कुछ भी देगा image को input देगा और दो चीज़े निकालके देगा loss value और gradient value तो हमें करना क्या है summarize करूँ यह मुक्तसर वैसे तो यह code आपने याद नहीं करना है code आपको समझ में आना चाहिए बस और पूरा समझ में आना भी जरूरी नहीं summarize इसका जो summary है आप कमस्कम इस काबिल हो के इसको change कर सकें और अपने हिसाब से tune कर सकें अपने काम के हिसाब से तो कमस्कम आपको code का idea होना जरूरी है तो idea यह है कि हमने जो है model के input के हिसाब से loss हमारा change हो रहा है किंपड चैंज कर रहे हैं लॉस चेंज हो रहे हैं लॉस क्या है हमारा किसी भी थे का इंपट के हिसाब से filter गाउट बथे यो घेंवे जो हमने क्या करना है ग्रीज कि लास का डेलख गरें गे.-साब से अब वो जो भी derivative आएगा उसके हिसाब से हमने input को modify करना होगा जैसे हम gradient descent में करते थे कि हम जो है model के loss को हम weight के हिसाब से adjust करते थे loss का derivative निकालते थे और हम भूलते थे कि derivative यह आया derivative minus कर देते हैं हम weight में से हैं यहां पर यहीं काम कर रहे हैं gradient descent के अंदर हमने loop चलाया कई iterations चल लिए अवेलवेड लॉस इंड ग्रेडियन एक function है जो के loss और gradient return कर रहा है और अगर loss maximum से बढ़ा हो रहा है तो हमने से रोख जाने लॉस बढ़ना शुरू हो जाय का करना है अब क्योंकि यहां पर हम gradient accent कर रहे हैं wero kya यहां कपतलों के हमुसे loss को बढ़ाना है हूश में जबकि gradient descent में loss को कम कर ना होता-था तो gradient descent में हम नीचे की तरफ आते थे gradient में हमें ओपर की तरफ जाना है तो जो भी डेरिवेटिव आएगा हमने उसको प्लस करना है एक्स में एक्स हमारा इंपुट है और इस टैप जो है यह लर्निंग रेट है लर्निंग रेट से मल्टिप्लाइ करके चीक है जी अब आते हैं हम अगले स्टैप के उपर यह सारी चीज़े हमने फंक्शन बनाई है अभी अब ग्रेटिंट डिसेंट अप्लाइ करना शुरू करेंगे हम हगारे इंग करते हैं हमने अप्लाइक करना है तो अग्ली स्टैप में इमेज का साइज बढ़ागाना है फिर टुबारा ग्रेटिंडिकर लगाना है मुख्तलिफ साइस पे ग्रेटिंट आइस्टा इस्टा इमेज का साइस बड़ा हाथ से जाना है तो यह आउक्टेव बता रहा है आउक्टेव स्केल और नमबर और आउक्टेव से हमें पता जल्ला है कि किस किस साइस के ओपर इमेज को प्रॉसेस करना है but a bit ə conse co pre process theorems किया हुआ है ती कि प्रिप्रॉसेस करने KY CBD का मतलब है कि मेड को रेंज में इसके पिक्सल वैल्यू وہ को लेकर आना है इमेज को नॉम्मलाइज करना है मुद्नफ तरह की चीज़े करने है फिर हमने लूप लगा कि हमालूम किया कि किस साइस पर इमेज को प्रोसेस करें कर थे वारिट डिवाइड कर रहे हैं तो जो भी स्केल फेक्टर लिया आपने अगर 2 लिया होता तो पहली दफा जो है इमेज पूरे साइज की होगी उसके बाद आदे साइज की उसके बाद एक चुथाई साइज की याने टू की पावर से कर रहे होगे जो भी पावर है टू की पावर ले सकते हो यहाँ पर इन्होंने 1.4 लिया है अगर टू लेते तो आदी फिर आदी की आदी पिर आदी की आदी की आदी याने हाफ वन फोर्थ वन एट वन सिक्स्टीन इस तरीके से हो रहा होता ठीक है और फिर हमने इसको रिवर्स कर दिया हम छोटे से बड़े की तरफ जाएंगे कैलकुलेशन तो यह हप्र फिल साइज कीमेंगे फिर यदि प知道 कि अंदि एक चाफ करींगे पिर लाधी लीक्नलेट फिर रहादि आजीए defence com ने जाएंग तो हे मुपिरे सब्सेटे साइज से स्ब्सक्राइन को करेंगे इस वि locked डीटी सेट अप्लाई किया हमने इसेट अप्लाई कने के बाद जो इमेज आई हमारे पास वह हमने सेफ कर दी भी है फिर अग्रे स्टैब में साइज बढ़ा सक्सेफ शेप सेंदे हम और हमने साइज रखा है पिसाइज बढ़ा है फिर दुबारा ग्रेडिंडींडेसेंट अप्लाइए किया फिर मारे प्र्रोसेश करते हैं और हमने इसके बाद इमेज को सेफ करा लिया तो इसको चला के देखते हैं यह इस इमेज है हमारे पास ठीक है लिए कोई इमेज ले लेते हैं यह मैंने नेट से डाउनलोड कर लिया पहले हमने इंपोर्ट करा लिए कुछ मॉडल इंसेप्शन के मॉड्यूल को हमने डाउनलोड कर लिया यह अच्छा इसकी अगर समरी देखें हम मॉडल की समरी देखें मॉडल डॉट समरी तो इसके अंदर देखें आपको जहें मुक्तलिफ लेयर्स के नाम मिलने होंगे ठीक है इसमें से हमें कौन-कौन सी चाहिए लेयर्स मिक्स्टू मिक्स्ट्री या आखर के लियर्स हैं मिक्स्ट्री आ गिया मुख्टलिफ लेयर्स है ठीक है fordi मेस्ट्ू भी होगा और मेक्स एकल गए तो इसमें से हमने मिक्स 2, मिक्स 3, मिक्स 4, मिक्स 5 को पिक कर लिया हमने, इसके weights हमने डाल दिया, इसकी एक dictionary बना दी लेयर और उसका नाम, नाम जो है की है और उसे आप लेयर पिक कर सकते हो, तो हर लेयर का output आपने पिक किया, उसको activation नाम दे दिया, और उसको जो है, loss में डाल दिया, हर लेयर के output को loss के अंदर add करा दिया, अब देखें, यहाँ पर हमने जह है, loss is equal to loss, यह book के अंदर mistake है, loss plus is equal to करके लिखा वैं book के अंदर, तो यह चल नहीं रहा, है पर कोड लॉस इकोल टूं लॉसे करणा होगा यह इस तरह लिखा हुब के अंतर यह mistake है आब लॉसे डॉल टू लॉस्प्लॉस कोफिशेंट करके और इसको जे है गद लगे करना पड़ेगा मिन उसके बाद हमने कबभी वैरियाबल सेटर पटे हि council of मारा गिरेडियर निकल कर आएगा अगुल के इंपुट के सापसें चाहींडिय। जो करoter करो निकल कर आएगा सब्सक्राणिय। लॉस पेजा सब्सक्राइब तो करेंगा तो हमने लॉस पास किया किस के साफ से निकल कर आएगा dream के साब से जो के derivative होगा उसको normalize कर दिया हमने फिर एक variable define कि हमने एक function actually fetch loss and gradient के नाम से जिसको की रास का backend का function define कि हमने backend के function को define करते हुए आपको दो चीज़ें देनी होती है कि इसका input क्या होगा और इसका output क्या होगा input जो है dream और यह dream क्या है model.input तो जब यह चलेगा तो यह अपने input लेने के लिए क्या करेगा इस line को चलाएगा यह line अभी चलेगी नहीं कि setup हो रहा है execution कब होगी जब आप gradient ascent apply करोगे तो जब आप यह function कॉल करो गया तो फिर यह input calculate करेगा और output calculate करने के लिए यहां पर आएगा output को यहां define किया हमने loss और gradient loss के के लिए यहां पर जाएगा gradient के लिए यहां पर आएगा तो यह gradient ascent apply करने का function define किया कुछ helper function define किया हमने image को resize करने का function define किया image को save करने का function define किया अच्छा यह code भी जो है यह बास computer पर नहीं चलेगा तो image io.imright के नाम से function है यह आपको जलाना पड़ेगा ठीक है साइप आएक अंदर यह image safe का function है है यह डेप्रिकेट हो गया है तो अब यह इस्तेमाल नहीं होता उसकी जगह पर image राइट करने के लिए image io की लाइबरेडी इस्तेमाल करके आएम राइट का method इस्तेमाल कर सकते हैं पर प्री प्रॉसेस इमेज है डी प्रॉसेस कुछ helper functions है यहां पर image का path दिया हमने इमेज के size calculate किया है कितने मुख्तलिफ sizes में image होगी यह प्रॉसेस हो रही है image तो यह इसनी deep dream के मुख्तलिफ size के ओपर देखें सबसे पहले जो है इसने size लिये चोटा सबसे छोटा size 335 596 उसके बाद 1.4 हमने scaling factor दिया तो 335 को multiply किया होगा 1.4 से तो यह आया होगा तो उस size में तो पहले image यह बनी फिर बड़े size में इसमें बहुत सारी चीज़ें होंगी या इनों के जिसमें आपके questions होंगे ठीक है तो आप पोज भी सकते हैं जहां तर के मैं आंसर दे सकोंगा दूंगा लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि यह किसी रिसर्च पेपर की implementation है तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जिसकी explanation के लिए आपको further research करनी पड़ेगी और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि अभी आपकी समझ में ना भी आ हैं लेकिन कमस्कम आपको कोड का बेसिक आइडिया डिवेलब हो जाए